Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and also you are welcome to अभ्यास 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 के लिए है। ठीक है, तो देखिए इस सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे, रीजनिंग के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे सिलोजिज्म, जो कि इम्पॉर्टेंट टॉपिक है for your exam point of view. जैसे कि अगर हम प्रीवियस ईयर की बात करें, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर की बात करें, 2023 का अगर हम देखें तो उसमें सी सेट में रीजनिंग का एक सिग्निफिकेंट जो है पोर्शन आया हुआ था। ठीक है, तो आपने रीजनिंग को ऐसे इजी मैनर में नहीं लेके चलना, क्योंकि ये क्वालिफाइंग है, तो हो सकता है कि रीजनिंग पार्ट ही आपको इसमें से काफ़ी जो है मदद करे आपको इसको क्वालिफाई करने में। ठीक है, तो आपने प्रीवियस सेशन जितने भी हमारे हुए हैं उनको भी आपने एक बार गो थ्रू करना है। ठीक है, चलिए हम सेशन को शुरू करते हैं। तो जो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारा सेशन है आज का सिलोजिज्म का, तो इसके पी वाई क्यूज़ को हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ मैं इसमें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा। ठीक है, जैसे कि हमारा ये जो एच सी एस का फास्ट ट्रैक कोर्स जो है हमने शुरू किया है, that is for 75 days. ठीक है, इसको आप अवेल कर सकते हैं फॉर 35,000 रुपीज़। ठीक है, ये लाइव बैच रहेगा और ये जो ऑफर है ये वैलिड रहेगा आपका जब तक हमारा जो है बैच स्टार्ट नहीं होता। ठीक है, अगर हम abhimanu ias की बात करें जो कि है number one institute for HCS prepration, इसने 2021 में 41 प्लस सिलेक्शन दी है इन HCS एंड 2022 में 27 प्लस सिलेक्शन दी है। ठीक है, देखिए इसमें क्या क्या चीज़ें आपको अवेलेबल हो रही हैं। आपको ऑफलाइन क्लासेस मिल रही हैं, ऑनलाइन क्लासेस मिल रही हैं, सी सेट क्लासेस मिल रही हैं, पीडीएफ एंड नोट्स मिल रहे हैं, टेस्ट सीरीज मिल रही है, मेंटोरशिप, ये सभी चीज़ें आपको अवेलेबल हो रही हैं। तो आप इसको जो है अवेल कर सकते हैं फ्रॉम abhimanu ias. ठीक है, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिलोजिज्म जो है इसका बेसिक क्या है। देखिए सिलोजिज्म को आपने बेसिक समझना है इसमें कि आपको चार कीवर्ड दिए होंगे, एक होगा ऑल, एक सम, तीसरा नो और चौथा है सम नॉट. इसी में से आपको स्टेटमेंट्स होंगी और स्टेटमेंट के साथ में कंक्लूजन होगा। स्टेटमेंट का मतलब है सेट ऑफ फैक्ट्स, ठीक है, और कंक्लूजन का मतलब है कि आपको उसमें से हिडन रिलेशन निकालना है, हिडन फैक्ट निकालना है। ठीक है, ऑल की अगर हम बात करें तो ये बताता है ऑल जो है जितने भी हैं, मतलब ये पॉजिटिव है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव। ठीक है, सम की बात करें तो ये पॉजिटिव है, ये दोनों आपके पॉजिटिव कीवर्ड्स हैं। ये आपका वन परसेंट से लेके 99 परसेंट तक किसी के बीच में भी इसमें लाई कर सकता है, बट ये पॉजिटिव है। ठीक है, सिमिलरली नो 100% नेगेटिव, और इसी का थोड़ा पार्ट जो है ये बनता है सम नॉट, दैट इज ये जो है लाई करता है वन परसेंट से लेके नाइन्टी नाइन परसेंट तक, इसके बीच में इसकी नेगेटिविटी लाई करती है। ठीक है, मैं आपको इसको डायग्राम से बताऊंगा कि हम वेन डायग्राम से इसको डिस्कस करेंगे कि किस तरह से आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ऑल के बारे में डिस्कशन करते हैं। देखिए ऑल जो होता है, ऑल के केस में इस तरह से स्टेटमेंट दी होगी, all A are B, second है ऑल बी आर सी। ठीक है, ऑल ए आर बी मतलब जितने भी ए हैं वो बी बन रहे हैं और जितने भी बी हैं वो सी बन रहे हैं। ठीक है, आपको मैं थोड़ा इसमें क्योंकि फास्ट ट्रैक है तो थोड़ा जल्दी मैं इसको बताऊंगा। देखिए आपने क्या समझना है, देखिए ए जितना भी पार्ट है वो बी के बीच में, इसका थोड़ा सा पार्ट भी क्या होगा, बी के बीच में आएगा। तो ए टू बी इसमें कंक्लूजन क्या बनेगा, ऑल हमें पता है, देखिए ऑल ए आर बी, जितने भी ए हैं वो बी हैं, इससे ऐसे शो किया। ऑल बी आर सी, जितने भी बी हैं वो सी हैं, इस तरह से शो किया। अब देखिए ए जितना भी पार्ट है वो बी है, तो इसमें थोड़ा सा पार्ट ये भी क्या होगा, ये भी बी होगा, तो some A are also B. ठीक है, इस तरह से बन रहा है। बी जितना भी पार्ट है वो सी बन रहा है, तो बी का छोटा सा पार्ट अगर हम लें तो वो भी क्या बनेगा, सी ही बनेगा, तो इस केस में भी क्या बनेगा, सम। ठीक है, बट अगर हम ए टू सी देखें तो उसमें क्या बन रहा है रिलेशन, इसमें बन रहा है जितने भी ए हैं वो सी बन रहा है, डायरेक्टली तो नहीं गिवन, इनडायरेक्ट उसमें बन रहा है मैनर में, तो ये बनेगा ऑल एंड सम, दोनों के दोनों कंक्लूजन आपके इसमें ट्रू बनेंगे। ठीक है, दोनों के दोनों कीवर्ड से जो रिलेटेड कंक्लूजन होगा वो ट्रू बनेंगे। देखिए सी का कुछ पार्ट बी बन रहा है और सी का कुछ पार्ट ए बन रहा है, तो ये बाहर से अगर हम अंदर देखें तो इसमें बनेगा ओनली सम। आपने डायग्राम्स पे ध्यान देना है, डायग्राम के थ्रू हम इसको करेंगे और इनमें जो भी कंक्लूजन होंगे आपके इस तरह से सही होंगे। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बोलूंगा कि सम सी इज ए, तो सम सी इज ए क्या होगा, ट्रू आएगा। बट अगर यहीं पे मैं बात करूंगा सेकंड कंक्लूजन की ऑल सी इज ए, तो वो गलत आएगा क्योंकि सी का कुछ हिस्सा ही ए बन रहा है। ठीक है, और उसी तरह से अगर मैं सी से बात करूं ए के लिए, ये आ जाएगा नो सी इज ए, तो वो क्या बनेगा, वो गलत बनेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये बनेगा। अब ये मैंने आपको बता दिया ऑल के केस में, अब हम डिस्कस डिस्कशन करेंगे सम के केस में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, जब भी रिलेशन पॉजिटिव है, रिलेशन पॉजिटिव और कंक्लूजन वहां पे बन रहा है नेगेटिव, और तो इस केस में क्या होगा, कंक्लूजन जो नेगेटिव है आपका ये फॉल्स माना जाएगा। सिमिलरली अगर हम देखें इसमें कि रिलेशन नेगेटिव है, कंक्लूजन पॉजिटिव बन रहा है, इसका वाइस वर्सा, तो वो क्या होगा, वो भी गलत माना जाएगा, ठीक है। एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर statement as it is conclusion में आ जाए, यही आपको कंक्लूजन मिल जाए जैसे कि ऑल ए आर बी, तो वो गलत होगा। क्यों? क्योंकि इसमें से हम कोई भी चीज को कंक्लूड नहीं कर रहे, ठीक है। तो इस चीज को आपने ध्यान में रखना है। ये था ऑल के रिगार्डिंग। अब हम चलते हैं सम के रिगार्डिंग। तो सम के रिलेटेड ये जो है इस तरह से डायग्राम बनेगा, जैसे कि स्टेटमेंट है सम ए आर बी, ठीक है। तो ए और बी के बीच में कुछ हिस्सा जो होगा म्यूचुअली शेयर होगा, ठीक है। एक चीज मैं आपको इसमें बताना भूल गया, अभी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये जो पोर्शन यहाँ पे, जहाँ पे मैंने रेड पोर्शन किया है इसको, तो ये पोर्शन है आपका पॉजिटिव, जहाँ पे एलिमेंट्स टच कर रहे हैं वो पॉजिटिव पोर्शन है, जहाँ पे एलिमेंट्स को लाइन से कनेक्ट किए गए वो नेगेटिव पोर्शन है, ठीक है। ये पॉजिटिव पोर्शन है और इसमें ये वाला पोर्शन है, इतना हमें पता है कि ये सम है, ठीक है, सम ए आर बी और सम बी आर ए, इस तरह से इसमें रिलेशन बन रहा है, ठीक है। इस पोर्शन की बात अगर हम करें, ये वाला पोर्शन या ये वाला पोर्शन, तो ये क्या है, ये इनडेफिनेट पोर्शन है, ठीक है, इनडेफिनेट है। और ये इनडेफिनेट में क्योंकि पॉसिबिलिटी वाला पोर्शन है, ये डेफिनेट पोर्शन है और पॉजिटिव है, ये पोर्शन नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, इसमें पॉसिबिलिटीज आएंगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले अगर हम ए टू बी बात करें तो उसमें क्या क्या चीजें ट्रू हैं, ठीक है। देखिए इसमें ट्रू है सिर्फ ये स्टेटमेंट, और स्टेटमेंट अगर कंक्लूजन में आ जाएगी तो वो कंक्लूजन में एज it is अगर आ जाए तो वो गलत होगी, ठीक है। तो इसलिए हमारे इसमें क्या बनेगा, इसमें पॉसिबिलिटीज बनेगी। अब आपने ध्यान रखना है पॉसिबिलिटीज कहाँ पे आएंगी, जो रीजन क्या होगा, एम्प्टी होगा, एम्प्टी जो भी पोर्शन होगा वहां पे क्या होंगी, पॉसिबिलिटीज, ठीक है, पॉसिबिलिटीज ट्रू होंगी, ठीक है। और जो रीजन आपका इसमें अगर हम डेफिनेट अगर हम देखेंगे, डेफिनेट एरिया को देखेंगे तो वो उसमें उसके केस में पॉसिबिलिटी कोई भी ट्रू नहीं होती, ठीक है। जैसे कि अगर हम देखेंगे ए का ये हिस्सा पॉजिटिव है, अगर मैं इस पोर्शन को भी पॉजिटिव कर दूंगा तो कितना पॉजिटिव बना, ये बना ऑल पॉजिटिव। तो आपके सम से पहली पॉसिबिलिटी बनती है सम से ऑल, दूसरी पॉसिबिलिटी बनती है सम से सम नॉट, ठीक है। देखिए अगर मैं ये पॉजिटिव पोर्शन को देखूं तो ये ये भी पॉजिटिव कर दिया, थोड़ा पॉजिटिव था बाकी को पॉजिटिव कर दिया, और अब इसमें कितना जो है पोर्शन जो है पॉजिटिव है, ये होगा और जो है पोर्शन पॉजिटिव है, ठीक है। और अगर मैं इसका दूसरा केस देखूं, यहाँ पे देखिए इसको नेगेटिव भी किया जा सकता है। तो नेगेटिव मान लीजिए जैसे ये है, तो ये अगर नेगेटिव पोर्शन बन रहा है तो उस केस में क्या बनेगा, थोड़ा पॉजिटिव है उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, बट इस पोर्शन को तो चेंज किया जा सकता है, उसको नेगेटिव बनाया जा सकता है, तो ये आपका ट्रू आएगा, ठीक है। तो ये बनेंगे सम से जो पहली पॉसिबिलिटी बनती है वो ऑल की बनती है, सम से दूसरी पॉसिबिलिटी बनती है वो सम नॉट की बनती है, ठीक है। अब बी टू ए क्या रिलेशन है, ए टू गिवन है some A are B, B to A बनेगा सम बी आर ए, ठीक है। और सिमिलरली आपके दो पॉसिबिलिटीज बनेगी इस तरह से, all B can be A और सेकंड बनेगा some B can can't be या कैन नॉट बी ए, ठीक है। तो ये दो पॉसिबिलिटीज बनती हैं और ये दोनों के दोनों क्या होंगी, ट्रू आएंगी, ठीक है। इसी तरह से ए टू बी भी पॉसिबिलिटी बनेगी, ठीक है। मैंने आपको लास्ट जो आपको डायग्राम बताया था इस तरह से, आ, ये था ए, इसके बाहर बी और इसके बाहर सी। तो इस केस में क्या होगा, जो आपके जिस एलिमेंट के बारे में हमें हंड्रेड परसेंट पता है उसके बारे में पॉसिबिलिटीज नहीं चलती, ठीक है। तो अंदर से बाहर पॉसिबिलिटीज नहीं होगी, बाहर से अंदर ही पॉसिबिलिटीज बनेगी। देखिए सी का कुछ पार्ट बी है, सी का कुछ पार्ट ए है, तो उसमें क्या बनेगा, सी सम बन रहा है, some some C is B, some C is A, तो उस केस में क्या होगा, दो पॉसिबिलिटी बनेगी, एक तो बनेगी ऑल की, एक बनेगी सम नॉट की, ठीक है। I hope आपको ये समझ आ चुका होगा। अब हम नेक्स्ट जो है पेज पे चलते हैं, नेक्स्ट को डिस्कस करते हैं। जो आपका नेक्स्ट कीवर्ड है दैट इज नो। तो स्टेटमेंट है जैसे नो ए इज बी, तो इस केस में देखिए ए का कोई भी पोर्शन बी नहीं है, ठीक है। अब इस केस में देखिए जितना भी ए है वो नेगेटिव है किसके लिए, बी के लिए, तो उसका थोड़ा सा पार्ट भी नेगेटिव होगा। आपने ऐसे मान के चलना है जिस केस में ऑल ट्रू है, जिस एलिमेंट के लिए ऑल ट्रू है तो उसमें सम भी ट्रू होगा डेफिनेट के केस में, और उसी तरह से जिस केस में जिस एलिमेंट के लिए नो ट्रू है उसके लिए सम नॉट भी ट्रू होगा। देखिए ऐसे एग्जांपल लेके चलें कि ये ए फैमिली है और ये बी फैमिली है। ए फैमिली कंप्लीटली नेगेटिव है बी के लिए, तो उसका जो छोटा सा पोर्शन आप मान के चले कि एक बच्चा जो होगा वो भी क्या होगा, कंप्लीटली नेगेटिव, कंप्लीटली नेगेटिव होगा। तो ए का थोड़ा सा पोर्शन बनाए तो कितना पार्ट है, सम पार्ट है, तो इसलिए क्या बनेगा, नो के केस में सम नॉट भी ट्रू होगा। अब क्योंकि हमें ये पता है कि hundred percent of A are not B, that is no A is B, similarly no B is A, B की तरफ से भी सेम रिलेशन रहेगा, तो उस केस में क्या बनेगा, इसमें बी टू ए भी सम नॉट बनेगा। अब क्योंकि हमें इनमें डेफिनेटली पता है कि ये ए और बी इनमें पूरा नेगेटिव रिलेशन है, तो इसमें पॉसिबिलिटी के तो चांसेस नहीं है। तो आपने याद रखना है कि जिस एलिमेंट के बारे में हंड्रेड परसेंट हमें पता है उसके बारे में पॉसिबिलिटीज़ क्या होंगी, ज़ीरो होंगी। जिस एलिमेंट के बारे में हमें कुछ भी नहीं पता उसके बारे में क्या होगा, उन दो एलिमेंट्स के बीच में जो रिलेशन होगा वो पॉसिबिलिटीज़ ही ट्रू होंगी। एग्जाम्पल के लिए जैसे अगर मैं यहाँ पे कर दूँ नो बी is सी, तो ए और सी के बीच में हमें रिलेशन नहीं पता, बी और सी के बीच में है, सी टू ए है, सी टू बी है, बी टू ए है, बट ए टू सी नहीं है, तो उसके केस में क्या होगा, ओनली पॉसिबिलिटीज आर ट्रू, ठीक है। तो ये आपने ध्यान में रखना है। अब इनमें क्या होगा, जैसे मैं बोलूंगा कि नो ए इज सी तो वो गलत होगा, ठीक है, नो ए इज सी गलत होगा, बट यहाँ पे लिखूंगा कि मैं no A can be C, ठीक है, तो वो क्या होगा, वो सही होगा। इसमें बोला गया है कि कोई भी ए सी नहीं है, तो वो हम बता नहीं सकते, डेफिनेटली हमें नहीं पता, बट पॉसिबिलिटी में तो हमें पता है ना कि कोई भी ए सी नहीं हो सकता, पॉसिबिलिटी तो हो सकती है, तो पॉसिबिलिटी इसमें सही आएगी, ठीक है। चलिए अब इसमें हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं सम नॉट को। तो सम नॉट का आपने क्या करना है, डायग्राम याद रखना है इस तरह से कि जब भी ऐसे बने, जैसे मान लो ए ए के साथ में बी का रिलेशन इस तरह से बन रहा है और बी का कंप्लीटली नेगेटिव रिलेशन बन रहा है सी से, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए पहले मैं आपको इसमें जो रहता है कॉन्सेप्ट वो बता देता हूँ। जैसे एग्जाम्पल के लिए सम ए आर बी, ठीक है, इस तरह से आपको स्टेटमेंट गिवन है। तो okay, some A are not B, इस तरह से ये स्टेटमेंट है। अब इसमें देखिए, इसको हम बता सकते हैं कि ए का कुछ पोर्शन, इतना सा पोर्शन मान के चलते हैं कि ये जो है नेगेटिव है फॉर बी, ठीक है। इसको आप ऐसे मान के चलो कि ये ए फैमिली है और उसका थोड़ा सा हिस्सा, कोई मान के चलते हैं कि कोई एक बच्चा है, ठीक है, कोई एक लड़का है, उसकी लड़ाई होगी बी फैमिली से, ठीक है। तो ये जो रिलेशन बनता है ये बनता है वन साइडेड, ठीक है, ये बनता है इसमें जैसे मान के चले ए टू बी, ये बना आपका वन साइडेड नेगेटिव रिलेशन। अब वन साइडेड नेगेटिव रिलेशन है तो उस केस में क्या बनेगा, इस केस में आपको ध्यान रखना है कि ए टू बी ही हमें रिलेशन पता है, बी टू ए नहीं पता, B to A unknown relation में इसको काउंट किया जाएगा, ठीक है। अननोन रिलेशन के केस में आप याद रखेंगे जिसकी तरफ से हमें रिलेशन ही नहीं पता तो उसके बारे में हम डेफिनेटली क्या बता पाएंगे, उसके केस में होंगी पॉसिबिलिटीज ही ट्रू, ठीक है। तो B to A only possibilities आएंगी, ठीक है। और ए टू बी, क्योंकि यहाँ पे मैंने बोला कुछ नेगेटिव है। अब देखिए वही एग्जांपल लेके चलते हैं कि ए फैमिली का कोई एक लड़का जो है उसने लड़ाई कर ली बी फैमिली से, तो वो जो है बाकियों को इन्फ्लुएंस कर सकता है, बाकी पर्सन्स को इन्फ्लुएंस कर सकता है। अगर इसने इन्फ्लुएंस कर लिया बाकी पर्सन्स को तो क्या होगा, तो उस केस में यहाँ पे वो सभी नेगेटिव हो सकते हैं। तो उसमें देखिए आपने याद रखना है सिंपली सम नॉट से चलती हैं दो पॉसिबिलिटीज। सम नॉट से क्या आएगी, इसमें आएगी थोड़ा सा नेगेटिव है तो उससे कंप्लीट नेगेटिव हो सकता है, ठीक है। तो ये नो, ये पहली पॉसिबिलिटी ट्रू होगी। सेकंड इसमें आपने ध्यान रखना है कि ये जो पर्सन है इससे इन्फ्लुएंस नहीं भी हो सकते, हो सकता है कि इसके बहकावे में ना आए, ये बातचीत जारी रखे, ठीक है। तो ये क्या होगा, यहाँ पे इनका रिलेशन जो होगा बी से पॉजिटिव हो सकता है, बट कितना, सिर्फ सम, थोड़ा सा पॉजिटिव। तो सम नॉट से सम का रिलेशन जो होगा ये पॉसिबिलिटी में सेकंड ट्रू बनता है, ठीक है। इसमें ध्यान रखना है कि कभी भी आपका ये कंप्लीटली पॉजिटिव नहीं हो पाएगा, ठीक है। और मान लो ऐसे ही सम नॉट आपको दे दी जाए कि some A can not be B, जो स्टेटमेंट हमें पहले से दी है, जो हम पहले से चीज जानते हैं वही पॉसिबिलिटी में आ जाए, तो वो क्या होता है, वो फॉल्स होता है, ठीक है। तो ये था आपका इसमें जो है स्टेटमेंट के रिगार्डिंग, ठीक है। अब मैंने आपको केसेस बताने थे। अब देखिए जैसे कि अगर आपके पास डायग्राम इस तरह से बनता है तो इस केस में क्या होगा कि ए का कुछ पोर्शन जो है बी के पास ऑक्यूपाइड है, वो क्या बन रहा है, वो नेगेटिव बन रहा है, क्यों, किसके लिए, सी के लिए। तो ए टू सी क्या बनेगा, इसमें सम नॉट बनेगा, इसमें रिलेशन बनेगा सम नेगेटिव, ओके। और उसी तरह से एक और इसमें अगर हम डायग्राम देखें, दूसरा डायग्राम आपको देखने को मिलेगा इस तरह से, जैसे कि ये बी है और ये ए और इसी के साथ में नेगेटिव रिलेशन में है सी। तो ए का कुछ हिस्सा जो कि बी बन रहा है वो नेगेटिव बन रहा है सी के लिए, तो उस केस में भी क्या होगा, ए टू सी ये सम नॉट बनेगा। अब देखिए सी टू बी क्लियर है, सी टू बी क्लियर है इसमें relation, but C to A clear नहीं है, तो उसकी तरफ से क्या बनेगा, सी टू ए बनेगा अननोन रिलेशन, ठीक है। तो इसको आपने ये ध्यान रखना है, C to A unknown relation, और उस केस में क्या होगा, all definite false, all possibility true, ठीक है। तो चलिए हम इसके क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, और साथ ही साथ एक जो इसमें कॉन्सेप्ट रहता है आपका जो आइदर और वाला, वो भी मैं आपको उसमें क्वेश्चन के साथ में ही बताऊंगा, ठीक है। जैसे कि आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है, ये पी वाई क्यू से है, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। देखिए यहाँ पे गिवन है कि नो क्वाड्रिलेटरल आर पॉलीगन, ठीक है, कोई भी क्वाड्रिलेटरल पॉलीगन नहीं है। तो क्वाड्रिलेटरल ऐसे मान के चलो ये क्वाड्रिलेटरल बन गया, इसका रिलेशन पॉलीगन से क्या है, ठीक है, कंप्लीटली नेगेटिव। और आगे बोला है ऑल पॉलीगन्स आर रोम्बस, ठीक है, जितने भी पॉलीगन्स हैं वो रोम्बस हैं, ठीक है। अभी मैंने जैसे आपको बताया कि ये केस बन रहा है आपका सम नॉट का, किस तरफ से ये बन रहा है कि जो P है जितना भी पोर्शन है वो नेगेटिव बन रहा है क्वाड्रिलेटरल के लिए, और जितने भी पॉलीगन है ये किसके बीच में, रोम्बस, तो रोम्बस का थोड़ा सा पार्ट है पॉलीगन बन रहा है और नेगेटिव बन रहा है किसके लिए, क्वाड्रिलेटरल के लिए। इसमें सम रोम्बस आर क्वाड्रिलेटरल, देखिए रोम्बस का क्वाड्रिलेटरल से रिलेशन जो बन रहा है वो बन रहा है सम नॉट, बट यहाँ पे क्या बोला गया कि सम, तो ये तो गलत होगा, जो कि रिलेशन बन रहा है उसको नहीं बताया गया, उसके अलावा कुछ और बताएंगे तो वो गलत बनेगा, ठीक है। Some rhombus are polygons, some rhombus are polygons, तो देखिए रोम्बस का कुछ हिस्सा पॉलीगन बन रहा है, ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको हाईलाइट किया है, तो ये क्या बनेगा, ये आपका सही बन रहा है, तो इसमें क्या आएगा, ओनली सेकंड फॉलो, ठीक है, सेकंड करेक्ट है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में गिवन है all candles are lantern, all lanterns are bulb, जितने भी कैंडल्स हैं वो लैंटर्न्स हैं और जितने भी लैंटर्न्स हैं वो बल्ब्स हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास यहाँ पे डायग्राम बन रहा है। अब सबसे पहले देखिए ऑल लैंटर्न्स आर कैंडल, जितने भी लैंटर्न्स हैं क्या ये कैंडल्स हैं, इसका तो थोड़ा सा हिस्सा बन रहा है, लैंटर्न्स का कुछ पार्ट कैंडल्स बन रहा है, जबकि कैंडल जितने भी है वो लैंटर्न बन रहे हैं, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि डेफिनेट के केस में सम से ऑल नहीं बनेगा, ठीक है, उसमें सिर्फ पॉसिबिलिटी में बनता है, तो उसमें ऑल लैंटर्न्स आर कैंडल जो होगा वो गलत बनेगा, ठीक है। All bulbs are candles, all bulbs are candles, तो वो भी क्या बनेगा, देखिए बल्ब्स का कितना हिस्सा कैंडल बन रहा है, सिर्फ थोड़ा सा, तो ये क्या बन रहा है, ये भी गलत बन रहा है। इसका मीनिंग है कि नीदर नॉर, ना तो पहला ना ही दूसरा सही है, ठीक है, तो ऑप्शन डी इसका आंसर बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है यहाँ पे कि सम स्केल्स आर पेंसिल, कुछ स्केल्स पेंसिल्स हैं और सम इरेजर्स आर पेंसिल, यहाँ पे कुछ इरेजर्स पेंसिल है, ठीक है। तो इस तरह से बन रहा है, देखिए पेंसिल का ही स्केल से रिलेशन है, पेंसिल का ही इरेजर से। स्केल और इरेजर में अगर हम रिलेशन देखें तो हमें पता नहीं है। अब देखिए some pencils are erasers, some pencils are eraser, तो ये बन रहा है ना रिलेशन। देखिए यहाँ पे गिवन था सम इरेजर्स आर पेंसिल, तो अल्टीमेटली पेंसिल टू इरेजर्स क्या बनेगा, वही सेम बनेगा, ठीक है, तो ये सही बन रहा है। Some pencils are scales, some pencils are scale, तो ये भी सही बन रहा है। देखिए सम स्केल्स आर पेंसिल, तो सम पेंसिल्स आर स्केल, तो ये रिवर्स ऑर्डर में आपका क्या बनता है, जब डायग्राम सेम है तो रिलेशन दोनों तरफ से सेम बनेगा, ठीक है, तो दोनों के दोनों सही, तो ऑप्शन सी इसका आंसर बनेगा, ठीक है। अब इसी में, इसी क्वेश्चन की अगर हम बात करें इसी क्वेश्चन में, तो आपको पॉसिबल जो आइदर और का केस भी बनता है, आइदर और को आपने ध्यान में रखना है, ठीक है, कि आ, उसमें ये जो डेफिनेट में बनता है, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि किस तरह से बनता है। देखिए सबसे पहले आपको पता रखना है, आपने ध्यान रखना है इसमें कि एलिमेंट सेम होने चाहिए, ठीक है। Second, both conclusion wrong, both conclusion false. तीसरा आपका बनना चाहिए one conclusion positive and other negative, ठीक है। और चौथा इसमें एलिमेंट्री जो है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर सॉरी, वो कौन कौन सी बनती है? वो बनती है, एक तो बनती है ऑल, दूसरी बनेगी इसके साथ में बनेगा सम नॉट. ये एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, ठीक है। दूसरा बनेगा सम, सम नॉट का, और तीसरा बनेगा सम और नो का, ठीक है। तो एक सम का होना जरूरी है। अगर हम ऑल और नो को देखें तो वो गलत बनेगा। अब इसके केस को मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ, जैसे सम एस आर ई, ये पहला मान लीजिए पहला कंक्लूजन है। सेकंड कंक्लूजन है नो एस इज पी, ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो उसमें देखिए आपको ध्यान रखना है कि ये आपका रिलेशन जो है एलिमेंट सेम आ गया। देखिए एलिमेंट सेम कौन से बन रहे हैं, ये एलिमेंट है एस और ई, ठीक है, इस तरह से बन रहा है एस और ई, और सेकंड में भी एस और ई बन रहा है, ठीक है। और सेकंड है इसमें कि दोनों कंक्लूजन गलत बनने चाहिए, एस का ई से रिलेशन नहीं पता तो यहाँ पे हमारे दोनों कंक्लूजन गलत आएंगे, ठीक है। तीसरा इसमें कि आपका एक कंक्लूजन पॉजिटिव है तो यहाँ पे नो या नॉट कहीं पे नहीं है तो पॉजिटिव है, दूसरा आपका नो लग रहा है तो ये नेगेटिव है, ठीक है। और इनको अगर हम देखेंगे तो उसमें कौन सा बन रहा है, एक सम और नो का जो है कॉम्प्लीमेंट्री पेयर आ रहा है, तो इसलिए ये केस बन रहा है आपका आइदर और का, ठीक है। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। इस क्वेश्चन में गिवन है कि नो बैगर इज पुअर, कोई भी बैगर पुअर नहीं है, ठीक है। Some rich are beggar, some rich are beggar, और आगे है ऑल क्लासेस आर पुअर, जितने भी क्लासेस हैं वो पुअर हैं। तो यहाँ पे मैं ये क्लास वर्ड लिख देता हूँ, ठीक है, ऑल क्लासेस आर पुअर। तो सबसे पहले देखिए all rich being poor is a possibility, all rich being poor is a possibility. अब देखिए आपको रिलेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा इस तरह से कि जितने भी बैगर हैं वो कंप्लीटली नेगेटिव है किसके लिए, पुअर के लिए, ठीक है, ये यहाँ पर रिलेशन है। तो बैगर का कुछ हिस्सा रिच के पास भी है, उस वजह से नेगेटिव पोर्शन इसके पास भी आ गया। तो रिच का रिलेशन पुअर से क्या बन रहा है, कंप्लीटली सॉरी थोड़ा सा negative, some negative, some negative हो रहा है। तो सम नेगेटिव, थोड़ा सा नेगेटिव होने की वजह से मैं रिच को इसके अंदर नहीं लेके जा सकता है, ठीक है। तो सम नेगेटिव से बनेगा कंप्लीट नेगेटिव, या तो नो या सम से सम, सम नॉट से सम।
बट इसमें बोला गया ऑल, तो ये क्या बनेगा, ये आपका गलत बनेगा। सेकंड देखिए, all beggars being classes is a possibility, जितने भी बैगर्स है वो क्लासेस हो सकते हैं। तो देखिए बैगर का पुअर के लिए कंप्लीटली नेगेटिव रिलेशन है और पुअर के बीच में ही क्लासेस आ रहे हैं, तो ये बैगर जो है कंप्लीटली नेगेटिव होगा क्लासेस के लिए भी। बट यहाँ पे इसकी पॉसिबिलिटी दी गई है तो पॉसिबिलिटी क्या होगी, ये भी गलत होगी। तो ये दोनों के दोनों गलत आ रहे हैं तो किसमें आएगा, नीदर नॉर में, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका आंसर बनेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें गिवन है यहाँ पे सम मैंगोज आर बनानाज, कुछ मैंगोज बनानाज हैं, ठीक है। आगे है some bananas are apple, some bananas are apples, तो इस तरह से इसमें रिलेशन है। Some apples being mangoes is a possibility, some apples being mangoes, apple और मैंगो का रिलेशन नहीं पता तो possibility true. No apple is mango, कोई भी एप्पल मैंगो नहीं है, एप्पल का मैंगो से क्या रिलेशन है जो है हमें नहीं पता, जब नहीं पता तो क्या होगा, ये जो डेफिनेट में है तो ये गलत आएगा, पॉसिबिलिटी में होता तो सही आता, तो उसमें ओनली वन फॉलो, तो ऑप्शन ए इसका आंसर बनेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, सम शिप्स आर बोट, कुछ शिप जो है वो बोट है। ऑल बोट्स आर सबमरीन, जितने भी बोट है वो सबमरीन है। और some submarines are yachts, some submarines are yacht, ये बन गया। अब यहाँ पे पहला देखिए, some yachts are boats, some yachts are boats, इसका रिलेशन नहीं पता, ठीक है, तो पॉसिबिलिटी में होगा तो डेफिनेट में गलत है। सम सबमरीन्स आर बोट्स, कुछ सबमरीन्स बोट्स हैं तो ये बन रहा है, सबमरीन का थोड़ा सा हिस्सा ये जो है बोट बन रहा है तो ये सही है। Some submarines are ships, some submarines are ship, देखिए सबमरीन का कुछ हिस्सा जो शिप भी बन रहा है तो ये भी सही बन रहा है, ठीक है। और नेक्स्ट है इसमें सम यॉट्स आर शिप्स, कुछ यॉट्स हैं जो कि शिप है, ठीक है, तो यॉट्स का रिलेशन जो है शिप से क्या बन रहा है नहीं पता, तो ये गलत होगा, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा, only second and third follow, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, यहाँ पे गिवन है सम कैट्स आर रैट्स, कुछ कैट्स रैट्स हैं और all bats are tables, all rats are bats. देखिए यहाँ पे गिवन है रैट का रिलेशन बैट से और ऑल बैट्स आर टेबल, जितने भी बैट हैं वो क्या है, टेबल्स। तो यहाँ पे इस तरह से रिलेशन है, कैट का रिलेशन सभी से पॉजिटिव बन रहा है, ठीक है। सबसे पहले सम कैट्स आर बैट्स, कुछ कैट्स बैट्स हैं तो ये सही बन रहा है, कुछ हिस्सा इनका म्यूचुअली शेयर हो रहा है। ऑल बैट्स आर रैट्स, जितने भी बैट्स हैं वो रैट है, नहीं, बैट का कुछ हिस्सा रैट बन रहा है, इसलिए क्या बनेगा, ये गलत बनेगा। ऑल टेबल्स आर कैट्स, जितने भी टेबल्स हैं वो कैट्स हैं, नहीं, इसका रिलेशन बन रहा है सम, इसलिए क्या होगा, गलत। ऑल बैट्स आर कैट्स, जितने भी बैट्स हैं वो कैट्स हैं, नहीं, इनका रिलेशन क्या बन रहा है, इसमें सिर्फ सम बन रहा है, इसलिए क्या बनेगा, ये गलत बनेगा। तो अब क्योंकि इसमें से पहला ही इसमें कंक्लूजन सही है तो कौन सी ऑप्शन आएगी, नन ऑफ दीज, ठीक है। इसमें से आपको यही दिया गया है कि जो कि हमें ऑप्शन नहीं मिल रही, ठीक है।
तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चन, आई होप आपको समझ आ चुके होंगे, हमने गो थ्रू किए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, ठीक है। And that is all for now, thank you for your cooperation. And जाने से पहले यही कहना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much.